नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब। आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। दुनिया के 100 अमीरों में 7 अमीर हमारे आपके भारत में बसते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के बहुत करीब माने जाने वाले इंफ्रास्ट्रक्चर मुगल उद्योगपति अडानी दुनिया के 5वें नंबर के अमीर बन चुके हैं। देश ही नहीं, पूरी दुनिया में उनकी तूती बोल रही है। अभी देखिए, अप्रैल में ही अडानी जी ने एशिया में सबको पछाड़ते हुए नंबर 1 अमीर का ओहदा हासिल किया था। यानी लगातार उनका मुनाफा बढ़ रहा है, वह देश और दुनिया में नए-नए पायदान हासिल कर रहे हैं। और इसी बीच कई नकारा लोगों की भी खबरें हमारे आप तक पहुंच रही हैं जो विकास के इस विकास क्रम से बाहर ही जा रहे हैं। अब देखिए, पिछले 5 सालों में 2.1 करोड़ जॉब नौकरियां घट गई हैं। हाल इतने बुरे हो गए हैं कि भारतीय लोग, 45 करोड़ लोग, उन्होंने नौकरी की तलाशी छोड़ दी। उन्हें लगा कि नौकरियां मिलेंगी नहीं, इसलिए हम इस लंबी लिस्ट में लगते ही नहीं। महिलाओं की स्थिति बहुत खराब है, सिर्फ 9% के पास काम है। और यह आंकड़ा जो हम तक पहुंचा है, आप तक पहुंचा है, यह centre for monitoring Indian economy CMIE की रिपोर्ट है। यह बताती है कि देश की आबादी के हिसाब से 2017 से 2022 के बीच कुल कामगारों की संख्या 46% से घटकर 40% रह गई है। रोजगार बढ़ने के बजाय 2.1 करोड़ कामगार घट गए हैं। भारत में अभी इस रिपोर्ट के मुताबिक 90 करोड़ लोग हैं जो रोजगार योग्य हैं, जिन्हें काम मिलना चाहिए। इन 90 करोड़ में से 45 करोड़ लोगों ने नौकरी की तलाश छोड़ दी है। एक तरफ तो यह आलम है बेरोजगारी का कि 90 करोड़ में से 45 करोड़ को इस समय उम्मीद ही नहीं है कि उन्हें किसी भी तरह का कोई रोजगार मिल सकता है। लेकिन शायद इस समय देश में दूसरा रोजगार सिर चढ़कर बोल रहा है। यह रोजगार है नफरत के कारोबार का रोजगार। इससे जुड़े हुए जो लोग हैं, इससे जुड़े हुए जो नौजवान हैं, जो हर गली मोहल्ले चौराहे पर हमें दिखाई देते हैं, इनकी संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। haryana में मुसलमानों पर हमला हो या फिर औरंगाबाद में सरेआम दलितों का पीटा जाना हो, बिहार में हो, कानपुर में सड़क पर सरेआम एक भारतीय नागरिक को चाकू से गोदा जाना, और इस तरह की अनगिनत घटनाएं जो रोज हमारे सामने आ रही हैं, धीरे-धीरे भारत का नया नॉर्मल बनती जा रही हैं, सामान्य परिघटना बनती जा रही हैं। अब देखिए ना, haryana के जो विधायक हैं चौधरी आफ्ताब अहमद, वह किस तरह से बेबसी में ट्वीट करते हैं। वह पुलिस वालों से अपील करते हैं कि आप कुछ कीजिए, गाय के नाम पर इंसानों और ख़ास तौर से मुसलमानों पर हिंसा करने वाले जो दल है, जिसे तथाकथित तौर पर Gau rakshak dal कहा जाता है, वह किस तरह से मुसलमानों को निशाने पे ले रहा है, पीट रहा है। और जब पीट रहा है, जो फोटो और वीडियो लिए जा रहे हैं उसमें पुलिस वाले भी खड़े दिखाई दे रहे हैं। यह जो नया नॉर्मल है, यह इतना बर्बर है और इतना फैला हुआ है कि हर एक घटना यह बताती है कि नीचे से लेकर ऊपर तक पूरा तंत्र भारत में नफरत को एक नए कारोबार, नए बिजनेस के रूप में स्थापित करना चाहता है। एक पत्रकार एक खबर करती हैं। यह sagarika kissu हैं जिनकी खबर टाइम्स ऑफ इंडिया में छपी। बहुत साधारण सी रूटीन सी खबर है। आफ्टर वन करोड़ लूट, अ ट्रिप टू वैष्णो देवी, यानी एक करोड़ की लूट के बाद वैष्णो देवी गया दल। लेकिन अब इस खबर को, जो एक रेगुलर क्राइम रिपोर्ट है, उस पर जिस तरह से उनकी ट्रोलिंग हुई, जिस तरह से जो उग्र हिंदू राष्ट्र बनाने वाली ताकतें हैं, जो ये नफरत के कारोबारी हैं, उनके पीछे पड़े, वह अपने आप में बहुत कुछ कहता है। इसी तरह से मूक नायक वेबसाइट चलाने वाली मीना कोतवाल, उनको उनकी एक खबर पर बुलंदशहर पुलिस बाकायदा धमकाते हुए यह कहती है कि आप अपना ट्वीट हटा दीजिए वरना आपके ऊपर कार्रवाई होगी। एक तरफ आलम यह है कि जो पत्रकार, जो रिपोर्टर्स साधारण तौर पे खबर कर रहे हैं, रूटीन कवरेज कर रहे हैं, उनको इस तरह से निशाने पे लिया जा रहा है। और वहीं इसी देश में जो दिखाई दे रहा है उसे देखते हुए आप ये कहेंगे कि ये सब क्या हो रहा है, कौन कर रहा है, कहाँ है कानून। जिस तरह से गुजरात के युवा दलित नेता विधायक jignesh mevani को असम पुलिस गिरफ्तार करके ले जाती है, मुश्किलों से जमानत मिलती है और इधर जमानत मिलती है और उधर फिर उनकी गिरफ्तारी हो जाती है। बताया जाता है कि उन्होंने पुलिस के साथ अभद्रता की। यह जो बदला है, जिस तरह से बदले पर उतारू पूरा तंत्र है, जहां पर जनता द्वारा चुना गया एक विधायक बिना किसी ठोस कारण के पकड़ लिया जाता है, जेल डाला जाता है, जमानत होती है, जमानत मिलते ही दोबारा पकड़ लिया जाता है। लगता है कि हम बात कर रहे हैं कश्मीर की, क्योंकि कश्मीर में यह बहुत आम चलन है कि एक पत्रकार लंबे समय तक जेल में रहता है, बाहर बहुत मुश्किल से उसे जमानत मिलती है और उसके तुरंत बाद उसे फिर गिरफ्तार कर लिया जाता है। सोचिए तो, अगर देश में एक एमएलए का ये हाल है तो हमारा आपका क्या हाल होगा। अब आइए चलते हैं Madhya pradesh की ओर, जो लगातार नफरत की पॉलिटिक्स ही नहीं, नफरत में उतरे तंत्र की कहानी एक के बाद एक देश और दुनिया के सामने रख रहा है। Madhya pradesh के डिंडोरी जिले में एक नौजवान दूसरी नौजवान से शादी करता है, एक हिंदू एक मुसलमान। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि इस पूरे मामले को किस तरह से धर्म का रंग दिया जाता है, यह कोई नई बात भारत के लिए नहीं है। हिंदू और मुसलमान के बीच शादी तकरीबन हर मामले में एक विवाद का मुद्दा बनती है, बनाने वाली पॉलिटिक्स हमेशा जिंदा रहती है। लेकिन ढिंढोरी में जो हुआ वह एक दूसरे ढंग का खौफनाक मंजर पेश करने वाला है। यहां पर देखिए, आपको स्क्रीन पर इस समय ट्वीट दिखाई दे रहा होगा। ये वहां के जो कलेक्टर हैं उनका ट्वीट है। उन्होंने बाकायदा ट्वीट करके बताया कि एक छात्रा का जो अपहरण कर लिया गया था आसिफ खान नाम के व्यक्ति ने, जो आरोपी बताया गया है इसमें, उसकी दुकान और मकान को जमींदोज कर दिया गया। यह जो bulldozer चल रहा है नफरत का, इसे किसी भी कानून की जरूरत नहीं, कहीं पर भी कोई प्रोसेस, कोई नियम कायदा कानून लागू करने की जरूरत नहीं। यहां डीएम साहब खुद ही बन जाते हैं जज, सब कुछ डिसाइड कर लेते हैं और उसे आरोपी बनाते हुए उसकी दुकान और उसके घर को bulldozer से ढहा देते हैं। शायद भारतीय लोकतंत्र का सबसे बड़ा सच यह है कि इस समय नफरत का bulldozer लोकतंत्र के सारे खंभों पर चढ़कर बोल रहा है। इन तमाम परेशान करने वाली खबरों के बीच एक अच्छी खबर Uttar pradesh से आई है। Uttar pradesh के बलिया में जो संघर्ष जीता है वह सिर्फ तीन पत्रकारों या उनके पीछे खड़े बड़े पैमाने पर आम नागरिकों या उनकी संस्था नहीं नहीं, दरअसल लोकतंत्र में आज की तारीख में भी सिस्टम से लड़कर जीता जा सकता है, यह खबर बलिया का संघर्ष बता रहा है। यहाँ पर तीनों पत्रकारों अजीत ओझा, दिग्विजय सिंह और मनोज गुप्ता को जमानत मिल गई। इन तमाम लोगों को गिरफ्तार किया गया था बलिया पेपर लीक मामले में।
और देखिए कि जिस तरह से इनका स्वागत हुआ, इन तीनों पत्रकारों को रखा गया था आजमगढ़ जेल में। आज सुबह जब ये रिहा हुए, आपको स्क्रीन पर इस समय फोटो दिखाई दे रही होंगी, तकरीबन 100 जगह इन तीनों पत्रकारों का स्वागत समारोह हुआ। निश्चित तौर पर जो स्वागत समारोह है वह सरकारें या सरकारी तंत्र नहीं कर रहा था, वह लोकतंत्र में विश्वास करने वाले लोग कर रहे थे। बलिया ने दिखाया कि वह अपने तीनों पत्रकारों की रिहाई के लिए किस तरह से संघर्ष कर सकता है। बलिया बंद रहा। इन तमाम चीजों पर न्यूज़ क्लिक लगातार बहुत ही पैनी और गहन खबरें देता रहा। इन तीनों पत्रकारों ने खास तौर से यह बताया था कि जो सिस्टम है वह करप्ट है और सिस्टम के सामने खड़े रहकर बड़े पैमाने पर आम भारतीय नागरिकों के विश्वास जीता जा सकता है। आज हम बात करेंगे बलिया के जो पत्रकार हैं, इनके पक्ष में जो ग्रामीण पत्रकार एसोसिएशन खड़ा हुआ उनसे बात करेंगे, उनके पदाधिकारियों से बात करेंगे और साथ ही बात करेंगे न्यूज़ क्लिक के लिए लगातार रिपोर्ट करने वाले पत्रकार विजय विनीत से। आइए चलते हैं। सबसे पहले सौरभ जी, मैं आपके पास आती हूं। आप बलिया में हैं। बलिया में तीन पत्रकारों के खिलाफ जिस तरह से प्रशासन ने मामला बनाया, उनकी गिरफ्तारी की, उनको जेल भेजा और आपका जो पूरा का पूरा संगठन है जिसके करीब पचहत्तर जिलों में लोग हैं, दस हजार के करीब पत्रकार आपकी संस्था के साथ जुड़े हुए हैं, वे सारे लोग बहुत मजबूती से बलिया में जो नाइंसाफी हुई पत्रकारों के साथ, उसमें आवाज उठा रहे थे। आप आज जो जमानत मिली है तीनों पत्रकारों को, यह जीत को कैसे देखते हैं सौरभ जी आप?
ये पत्रकारों की एकजुटता का परिणाम है कि उनकी जेल से रिहाई हो गई, वरना पता नहीं अभी क्या होता है इन लोगों के साथ। निश्चित रूप से जो आंदोलन चला उसका व्यापक असर पड़ा और समाज के हर तबके का समर्थन भी मिला बलिया में, चाहे वो व्यापारी हो, शिक्षक हो, वकील हो, कर्मचारी संगठन हो, और कुल मिला के इसका बहुत व्यापक असर पड़ा, जिसका नतीजा हुआ कि पुलिस को भी गंभीर धाराओं को हटाना पड़ा और आसानी से जमानत हो गई।
जी, ये बताएं, मैं आपसे थोड़ा सा जानना चाहती हूँ आपकी संस्था के बारे में, क्योंकि इसका बड़ा विस्तार पचहत्तर जिलों में Uttar pradesh के है, बहुत पुरानी संस्था है। आ, इस तरह का जो मोबिलाइजेशन, जिस तरह से लोग जुटे, इससे पहले किसी घटना में इस तरह से लोगों का बड़े पैमाने पे पत्रकारों के पक्ष में समर्थन जुटा था, या ये अपने आप में अनूठा मामला है?
ये अपने आप में अनूठा मामला है। इस तरह की एकजुटता कभी हमने भी नहीं देखा।
जी, क्या वजह है, आपको क्या लगता है कि क्यों लोगों को लगा, क्या चीज ऐसी ट्रिगर की कि इतने बड़े पैमाने पर समर्थन मिला और प्रशासन को कदम पीछे हटाना पड़ा, धाराएं हटानी पड़ी जो बड़ी गंभीर धाराएं लगाई थी?
लोगों को ये लगा, खासतौर से पत्रकारों को, कि अगर हम इसकी लड़ाई ठीक से नहीं लड़ेंगे तो कल को यह घटना मेरे साथ भी हो सकती है। ये वजह रहा कि एक मंच पर सारे लोग आए और मिलजुल के इस संघर्ष को अंजाम दिया।
जी, एक चीज और जानना चाहूंगी कि आप बलिया में हैं, बलिया से ही सारे आंदोलन की शुरुआत हुई, यहाँ क्या जितने अलग-अलग अखबारों के या चैनल के पत्रकार हैं वे सब आए या उसमें अलग-अलग फाट रही?
सब आए, सब आए। एक भी चैनल, एक भी समाचार पत्र, चाहे दैनिक हो, साप्ताहिक हो, पाक्षिक हो, कोई इस आंदोलन से अलग नहीं।
जी, विजय विनीत जी, आप ये बताइए कि ये जो आज जमानत मिली है और जिस तरह से बड़े पैमाने पे जो हम फोटो देख रहे हैं, वीडियोस देख रहे हैं, इतनी जगहों पे उनका स्वागत हो रहा है, तो ये तो बिल्कुल अलग दृश्य Uttar pradesh से देखने को मिल रहा है।
देखिए भाषा जी, जो जिस स्तर पर किसान आंदोलन हुआ था, किसानों को अपनी लड़ाई लड़ने में साल गुजार देना, लेकिन बागी बलिया की धरती ने और वहां के पत्रकारों, वहां के व्यापारियों, वहां के प्रबुद्धजनों ने जो अपनी ताकत और एकजुटता का प्रदर्शन किया वो एकदम नायाब था। और हमें लगता है कि पूर्वांचल के इतिहास में और आजादी के बाद इतनी लामबंदी के साथ पत्रकारों की रिहाई के लिए जिस तरह का आंदोलन बलिया के में खड़ा हुआ, अब से पहले कभी देखने को नहीं मिला था। और हमें लगता है कि अभी पत्रकारों का आंदोलन अभी खत्म नहीं हुआ है। 30 अप्रैल को जेल भरो आंदोलन है। ये आंदोलन उन भ्रष्ट अफसरों को हटाने के लिए है जिन्होंने इन निर्दोष पत्रकारों पर फर्जी मुकदमे लादे थे। और हमें लगता है कि जिस तरह की एकजुटता का प्रदर्शन पत्रकारों ने, खासतौर पर बलिया ने किया है, उसके उसको ताकत देने का जो सबसे बड़ा काम है वो ग्रामीण पत्रकार एसोसिएशन का रहा, जिसने कि अपने 75 जिले में और सभी आंचलिक पत्रकारों को खड़ा किया और हर जिले में न सिर्फ आंदोलन किया बल्कि सरकार को ये विवश कर दिया कि वो इस मामले को समझे और इसकी गंभीरता को समझे। अगर जिस तरह से पत्रकारों को अभी आपने देखा कि कानपुर में पत्रकारों को नंगा किया गया, उनकी उनका वीडियो बनाया गया, उनको जेल भेज दिया गया, और इस तरह की घटनाएं लगातार इस सरकार में बढ़ रही हैं। और हमें जो लगता है कि इन घटनाओं को रोकने का जो एक लिटमस पत्र बलिया ने दिया, वो सभी जगह इस्तेमाल किया जाना चाहिए। और बलिया ने एक आधारशिला जो रखी है आंदोलन की, संघर्ष की, वो अब रुकने वाली नहीं है जैसा हमें लगता।
एक बात बहुत साफ है कि चाहे वह jahangirpuri में चला हुआ bulldozer हो, उसके सामने खड़ी वाम नेता वृंदा करात हों, भाकपा माले के नेता रवि हों, या फिर बलिया में जिस तरह से लोकतंत्र का गला घोटा जा रहा था, वहां पर सामने खड़े यह पत्रकार और इन पत्रकारों के पक्ष में खड़ा हुआ हुजूम हो, शायद लोकतंत्र की जो लड़ाई चल रही है वह बहुत साफ है। उसमें आपको अपना पक्ष तय करना होगा। आपको तय करना होगा कि आप नफरत का कारोबार बढ़ाएंगे, उनके साथ में खड़े होंगे, देश के भविष्य को तलवारों के सुपुर्द करेंगे, या फिर देश में जो संविधान है, जो कानून है, जो भारतीय नागरिक हैं, उनके बुनियादी हक हुकूक के लिए खड़े होंगे। यह तय करना आपको है, हमको है, हम सबको है। शुक्रिया।